तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बातों को सबसे पहले WWE 2K24 से। तो भाई बहुत सारी बातें करनी है 2K24 को लेकर और भी कुछ चीज़ें हैं। तो ऑफिशियली अनाउंस हो चुका है 2K24। कल मैं नहीं बात कर पाया था क्योंकि कल मैंने सिर्फ एक ही वीडियो डाली थी सुबह में, बाकी वीडियो मैंने डाली नहीं थी। तो मैं किसी भी तरीके से प्रॉब्लम के अंदर नहीं था, बल्कि उल्टा कल का दिन तो भाई सबसे स्पेशल डे था हम सबके लिए। एंड कल मैं बस चाहता था कि कल का दिन फुल एंजॉय करें, कुछ नहीं ये वीडियो वगैरह काम वगैरह कुछ नहीं, सदियों बाद आने वाला ये समय है। कल भी मैं वीडियो बनाते रहूँ तो फिर तो भाई रिग्रेट करूंगा आने वाले पचास साल बाद कि उस दिन मैं क्या कर रहा था, अरे मैं तो रोमन रेंस की बात कर रहा था। तो इसीलिए भाई मैंने सोचा कि कल वीडियो नहीं डालेंगे, तो लेकिन आज हम बात कर लेते हैं 2K24 के बारे में। तो कल रात को अनाउंस करा WWE ने 2K24 ने 2K24 को। एंड यहाँ पे कवर स्टार पे है Cody Rhodes. मेन जो कवर फीचर है वो है Cody Rhodes. Cody Rhodes के अलावा आपको डीलक्स एडिशन पे Bianca Belair and Rhea Ripley देखने को मिल जाएंगी। तो ये तीनों मान के चलो कि कवर स्टार हैं। मेरे अकॉर्डिंग कवर स्टार ब्रे वायट को होना चाहिए था, लेकिन ठीक है अगर आप गेम में अगर ऐसी वाइब्स नहीं लाना चाहते तो उस पीओवी से ठीक है, इसमें कोई ऐसा बहुत बड़ा इशू नहीं है मेरे हिसाब से, ठीक है। लेकिन दिक्कत सिर्फ यहाँ पे कि फिनिश द स्टोरी वाली टर्म जो है ना ये बहुत ज़्यादा यूज़ करी गई है। अब इससे कहीं ना कहीं काफ़ी ऑब्वियस हो जाता है कि आगे आने वाला फ्यूचर क्या होगा WWE का। खैर जो भी है अच्छा है कवर वगैरह। And Cody Rhodes, Bianca Belair and Rhea Ripley तीनों को कॉन्ग्रेचुलेशन जिन्होंने अपना स्पॉट अर्न करा है। साथ में लोगों ने अनाउंस करा फोर्टी ईयर्स ऑफ रेसलमेनिया। अब शायद ये एक अलग एडिशन आएगा अगर मैं गलत नहीं हूँ तो। जो भी है ये भी बहुत तगड़ा होने वाला है, इसके लिए भी हाइप अच्छी खासी बन चुकी है। ट्रिपल एच ने रिएक्ट भी करा इन चीज़ों के ऊपर। साथ में जो स्क्रीन शॉट्स देखने को मिले हैं गेम के वो इंसेन है। ऑब्वियसली भाई ग्राफिक्स में हमेशा किल करती है WWE 2K वाले, हमेशा किल करते हैं एंड इसमें कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होता है। By the way Triple H ने क्या रिएक्ट करा है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ट्रिपल एच की तरफ से मल्टीपल ट्वीट्स हैं, मैं आपको कुछ गिने चुने दिखा देता हूँ फोर्टी ईयर्स वाले। ट्रिपल एच कहते हैं in honour of every WWE superstar and legend to step on to the grand stage of them all and every member of the WWE universe who cheered them on. Uh, WWE Games is introducing the 40 years of WrestleMania edition of 2K24. Really excited for this one. तो ट्रिपल एच खुद भी uh, काफ़ी एक्साइटेड हैं इस अनाउंसमेंट को करने में एंड काफ़ी हाइप्ड है वो इस 40 इयर्स ऑफ रेसलमेनिया वाली चीज़ के लिए। अब या तो ये गेम के अंदर होगा या तो इसका एक अलग एडिशन आएगा, I am not sure, वो देख के पता चलेगा। बाकी अगर आप स्क्रीनशॉट्स देखो भाई तो बहुत तगड़े स्क्रीनशॉट्स है, मतलब अगर आप देखोगे ग्राफिक्स तो बहुत तगड़े दिख रहे हैं। अगर WWE रियली में यही ग्राफिक्स देने वाली तो, बिकॉज ये जो दिखाते हैं उससे और बेटर ग्राफिक्स देते हैं, तो ये तो भाई ऑलरेडी काफ़ी तगड़े लग रहे हैं। अब सोचो अगर इससे भी बेटर कर देंगे तब तो कितने तगड़े हो जाएंगे। बाकी अभी के हिसाब से अगर ऑफिशियल रिलीज डेट की बात कर लें कि गेम ऑफिशियली कब रिलीज होगा, तो WWE ने जो रिलीज डेट अनाउंस करी है इस वाले गेम की, मतलब ये दो पार्ट्स में होने वाली है गेम वगैरह अनाउंस, तो डीलक्स एडिशन अलग आने वाला है और ये नॉर्मल एडिशन अलग आने वाला है। आप देख सकते हो कि जो स्टैंडर्ड एडिशन है वो है एट्थ मार्च ट्वेंटी ट्वेंटी फोर को and deluxe edition and forty years of WrestleMania edition. चलो यहाँ पे क्लियर हो ही गया कि रेसलमेनिया एडिशन वाला बिल्कुल अलग आएगा। तो ये दोनों जो है पाँच मार्च को अनाउंस करे जाएंगे, यानी कि इसका मतलब है कि पाँच मार्च को डीलक्स एडिशन और forty years of WrestleMania edition 2K24 के मेन एडिशन स्टैंडर्ड एडिशन से पहले ही आ जाएगा। मतलब कहने का सेंस है कि अगर जो लोग ये खरीद लेंगे उनके लिए और बेनिफिट है। तो ये पाँच मार्च को ही आ जाएगा और बाकी आठ मार्च को स्टैंडर्ड एडिशन आएगा, जिसके कवर स्टार है Cody Rhodes. तो अभी के हिसाब से congratulation to Cody Rhodes, Bianca Belair and Rhea Ripley, जिन लोगों ने इस चीज़ को अचीव करा। गेम के स्क्रीनशॉट्स काफ़ी तगड़े हैं, गेम काफ़ी हाइप्ड है। फोर्टी ईयर्स ऑफ रेसलमेनिया आ रहा, हो सकता है कि नए मैच टाइप्स भी हो, वो भी टीज वगैरह करा गया है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, इंटरेस्टिंग है। क्या थॉट्स आपके कॉमेंट करके बताना जरूर से, क्या आप खरीदने वाले हो कॉमेंट करके जरूर से बताना। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि अपनी रिलेटेड है Seth rollins को लेकर। तो आज Seth Rollins Monday Night Raw के अंदर अपीयर हुए हैं एंड मंडे नाइट रॉ के मेन इवेंट से मैं काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ। मैं यूजुअली कवर नहीं करता हूँ मंडे नाइट रॉ वगैरह को, लेकिन आज मैं काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ इस वाली चीज़ से, मंडे नाइट रॉ से। क्यों हूँ वो मैं आपको बता दूं। ये जो मेन इवेंट दिया है इन लोगों ने आज, इसका कोई सेंस नहीं बनता था। एक नॉनसेंस मेन इवेंट था ये मेरे according, because Drew McIntyre Damian Priest का मैच, वो भी बिना money in the bank briefcase online रखे, आप मेन इवेंट डाल कैसे सकते हो? मैं drew mcintyre की बात नहीं कर रहा हूँ, क्या डैमियन प्रीस्ट आपको लगते हैं मेन इवेंट टैलेंट? अभी क्या उनको बिल्ड करा गया इस तरीके से? वो बंदा हर एपिसोड में आता है money in the bank briefcase लेके, मैकेंटायर से क्लेम और किक खाता है, तो उसकी बुकिंग ऑलरेडी खराब कर रखी है आप लोगों ने। एंड उसके बाद मेन इवेंट आपके पास ऑलरेडी काफ़ी बेटर था, Cody Rhodes CM Punk का सेगमेंट, वो मेन सेगमेंट काफ़ी तगड़ा था। तो वो होने के बावजूद इतना बड़ा मैसअप मंडे नाइट रॉ में, ये तो मुझे समझ नहीं आ रहा क्यों किया गया। लेकिन जो भी था काफ़ी ज़्यादा बेवकूफ़ी से भरा डिसीजन था, जिसका भी था, चाहे ट्रिपल एच का हो चाहे किसी का भी हो, बहुत बेवकूफ़ी भरा था। खैर Seth rollins की बात करते हैं। Seth rollins शो के स्टार्टिंग में आते हैं, उन्हें कन्फ्रंट भी करते हैं गुंथर। बाकी Seth rollins अपने फ्यूचर के बारे में क्या कहते हैं मैं आपको बता दूं। कहते हैं कि भाई मैं डॉक्टर्स से लड़ के भी, डॉक्टर्स के अगेंस्ट जाके भी रेसलमेनिया फोर्टी में ये वाली टाइटल डिफेंड करूंगा। There is no rehab no recovery before WrestleMania forty. ये बातें कही है Seth rollins ने, यानी कि वो रेसलमेनिया फोर्टी में स्टिल जाने वाले हैं एज वर्ल्ड हैवीवेट चैंपियन। वो बेसिकली कंफर्म करते हैं, अपने फैंस को श्योर करते हैं इस चीज़ के लिए। गुंथर आते हैं, गुंथर कन्फ्रंट करते हैं एंड वो कहते हैं कि मैं Royal Rumble जीत के तुम्हारी टाइटल के लिए तुम्हारे पीछे रेसलमेनिया में आने वाला हूँ। तो गुंथर भी अपने एम्स, अपने गोल्स बिल्कुल सेट करते हैं वर्ल्ड टाइटल के पीछे। हालांकि वो करेंटली इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियन है, तो वो तो रॉलिंस को फेस करेंगे नहीं, ब्रॉक लेसनर को ही वो फेस करेंगे। लेकिन वो इस चीज़ से काफ़ी ईजिली ऐसे कंफर्म कर देते हैं, जो कि ऑलरेडी काफ़ी कंफर्म था कि वो आने वाले टाइम में वर्ल्ड टाइटल के पीछे जरूर जाएंगे एंड वो उस लेवल के, उस कैलिबर के सुपरस्टार भी हैं। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि है Hulk Hogan को लेके। तो भाई Hulk Hogan जो हैं क्या आने वाले हैं Royal Rumble के अंदर, क्योंकि इन्होंने टीज तो ऐसा ही कुछ करा है। अब Hulk Hogan ने टीज क्या करा है, आज मंडे नाइट रॉ के दौरान WWE एक कैमियो प्ले कर रही थी जहाँ पे कि Hulk Hogan अपीयर होते हैं एंड Hulk Hogan क्या कहते हैं मैं आपको बता दूं, कहते हैं you never know who is gonna show up. Royal Rumble की बात करते हुए कहते हैं I might have one left in me. कहते हैं कि देखो भाई Royal Rumble की खासियत ये कि तुम्हें नहीं पता कि कौन कब आ जाए, हो सकता है कि मेरे अंदर भी अभी एक और Royal Rumble मैच बचा हुआ हो, यानी कि मैं Royal Rumble में आ जाऊं, कुछ भी हो सकता है, नेवर से नेवर वाली चीज़ है। तो ये आज मंडे नाइट रॉ के दौरान Hulk Hogan ने टीज करा। मुझे नहीं पता कि कितने लोग इंटरेस्टेड हैं Hulk Hogan को WWE में देखने के लिए, लेकिन जो भी है Hulk Hogan टीज तो करते हैं। हो सकता है कि कुछ मिनट्स के लिए एक अच्छा मोमेंट क्रिएट हो सकता है अगर Hulk Hogan Royal Rumble में आना चाहे तो, एंड अगर WWE उनको स्पेशली लाना चाहे तो, क्योंकि ट्रिपल एच I don't think इतना ईजी है कि ट्रिपल एच भाई Hulk Hogan को आने देंगे, बिकॉज मेरे हिसाब से वो अवॉइड करते हैं ज़्यादा बूढ़े रेसलर्स को। आगे बढ़ते हैं गैस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Drew McIntyre को लेके, इनके कॉन्ट्रैक्ट को लेके अपडेट आई है। एंड बार बार एक ही अपडेट आती है भाई, अपडेट में कोई अपडेट नहीं हो रहा है ना, अपडेट में अपडेट हो ही नहीं रहा है। ऐसा अपडेट आना चाहिए कि मैकेंटायर ने साइन कर लिया, लेकिन ऐसी कोई अपडेट नहीं आ रही है। उल्टा बताया जाता है कि वो WWE लीव कर सकते हैं। पीडब्ल्यू इंसाइडर का कहना है Drew McIntyre still hasn't signed a new WWE contract. If a new deal is not reached, McIntyre would be free and clear to sign anywhere right after WrestleMania 40. अभी भी McIntyre ने साइन नहीं करा है WWE के साथ एक न्यू कॉन्ट्रैक्ट, एंड अगर न्यू कॉन्ट्रैक्ट नहीं हो पाता है तो McIntyre तुरंत रेसलमेनिया के बाद फ्री एजेंट बन जाएंगे एंड किसी और कंपनी में जा सकते हैं, ये कहा गया। अब इसके बारे में क्या आपके थॉट्स है सीधा आप बताओ कमेंट करके। मैं ऑलरेडी इस चीज़ को काफ़ी डिस्कस कर चुका हूँ चैनल के ऊपर। बात करते हैं गाइस अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि है Cody Rhodes एंड उनके फ्यूचर को लेके, जिसके बारे में Cody Rhodes ने खुद से बातें करी हैं। मैं नहीं बता रहा हूँ आपको Cody Rhodes क्या कहते हैं। Cody Rhodes कहते हैं कि मुझे ब्यूरी कर देना अगर मैं अपनी स्टोरी 2025 तक 2K25 आने से पहले नहीं ख़त्म कर पाऊँ तो। Cody Rhodes ऐसा कहते हैं, Cody Rhodes कहते हैं if I have not finished the story by WWE 2K24, don't bring me back for the commercial, don't put me on the cover, don't put me anywhere near it, I won't deserve it. Sports Illustrated के साथ बात करते हुए Cody Rhodes कहते हैं, तो बेसिकली ये यही कह रहे हैं कि फ्यूचर अगर इनका इनके लिए डार्क हो जाता है, मतलब अगर अपने हिसाब से ये स्टोरी फिनिश नहीं कर पाते तो देन इन्हें एक तरीके से ब्यूरी कर दो कमर्शियली, ये कहना है Cody Rhodes का। इस वीडियो के लिए गाइस ये कुछ अपडेट्स, आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो। आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को, ताकि आने वाले टाइम में आपको और भी ऐसे ही WWE की न्यूज़ रूमर अपडेट्स मिलते रहे। फॉलो कर सकते हैं आप लोग मुझे इंस्टाग्राम एंड ट्विटर पर, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। ज्वाइन कर सकते हैं Whatsapp channel को, उसके भी लिंक है डिस्क्रिप्शन में। मिलता है अपने नेक्स्ट ऑफर काफी इंटरेस्टिंग वीडियो में।